मैं भाजपाईयों से कहना चाहता हूँ प्रदर्शन करना है तो जाके हर्याणा बहुन पे करो, बीजेपी के दफ्तर के सामने करो और दिल्ली के हक का पानी लेकर आओ हम कोई अत्रिक्त पानी नहीं माँग रहे हैं हर्याणा से, याद रखिएगा मैं बार बार दोरा रहा हूँ 28 लाख लोगों के बराबर पीने के पानी, 100 M.G.D. पानी को हर्याणा की बीजेपी सरकार ने रोका है, हम वही पानी माँग रहे हैं फिर पानी का संकट दूर हो जाएगा, तो पानी का संकट खुझ से प्रायुजित करते हो, प्रदर्शन करने का ड्रामा करते हो, इस काम में LG को भी सामिल करते हो, नायप स्टिंग सैनी को भी सामिल करते हो, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी आँख पे पट्टी बांद के बैखे हुए हैं दृतराष्ट की तरह ये सब कुछ पूरी दिल्ली और पूरा देश देखा है और एक मंत्री के तौर पर आतिश्री जी ने लगातार प्रयास किया दिल्ली के लोगों के लिए कहां कहां नहीं जाकर चक्कर काटा कहां कहां नहीं जाकर गोहर लगाई LG से अनुरोज किया अधिकारियों से कहा केंदर सरकार से कहा विनिती की प्रांथना की हर्याना सरकार से कहा दिल्ली के लोगों का पानी दे दीजिए 28 लाख लोगों के हक्ता पानी दे दीजिए जो पानी हमको मिलता रहा है वो पानी दे दीजिए लेकिन आतिसी जो दिल्ली की मंत्री हैं उनकी एक बात सुनने को भाजपा के लोग तयार आए बैठे ना हम बातचीत करने के लिए तयार आमने सामने बात कीजिए आँक से आख मिला कर बात कीजिए और अगर दिल्ली के संकट के लिए भीज़ेपी जिम्मेदार नहीं है तो दूद का दूद, पानी का पानी देश की जनता और देश की मीडिया के सामने हो जायेगा की सीधे तौर पर वीजेपी जिम्मेदार और हृ किसी तौर पर हर्याना की सरकार जिम्मेदार है और प्रधानमंत्री जिम्मेदार है आपने 28 लाख लोगों का पानी रोग दिया उसके बाद यहां नौ टंकी, ड्रामा, प्रदर्शन, घड़ा फोड़ो, मटका फोड़ो, पटका डाल के मटका फोड़ो, चल रहा है और मजबूर होकर पहली बार इतिहास में होगा जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए, बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन, जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर ABP News आपको रखे आगे